सीता सीते यत्र तरंग चामर अन्नद्यौ विभाते मुनिभानुकन्यके। नीलात पत्रं वट एव साक्षात् सतीर्थराजो जयति प्रयाग। सतीर्थराजो जयति प्रयागः।
देवियों एवं सज्जनों, स्वागत है आपका SP SHUKLA EDUCATE चैनल में। तो देखिए, आज हम आपके सामने लेकर आए हैं 2019 में मार्च और अप्रैल तक कौन-कौन से गृह प्रवेश के लिए मुहूर्त हैं, और इसी में हम आपको बताएंगे नए घर का निर्माण के लिए मुहूर्त और किस दिन आपको जीर्णादि यानी जो टूटे फूटे घर होते हैं उसमें प्रवेश कब करना है। उसके साथ ही साथ नवीन गृह प्रवेश के लिए तो मुहूर्त बताएंगे ही बताएंगे। जैसा कि मित्रों, प्रत्येक परिवार की पहली आवश्यकता होती है अपना घर। मध्यम वर्ग इस सपने को सजाने के लिए जीवन भर संघर्ष करता है। जिस समय यह सपना सच होने जा रहा हो तो वह उसके लिए दुनिया का सबसे समृद्धिशाली या कह दें कि पूर्ण रूप से समृद्धि दे एक ऐसा पल होता है। इसका ध्यान रखना चाहिए। अतः वास्तु के अनुसार गृह निर्माण कराना चाहिए। आदमी जिंदगी भर संघर्ष करने के बाद, पैसा जुटाने के बाद घर बनवाने जाता है और थोड़े से नासमझी में बिना किसी मुहूर्त के, बिना कुछ जाने समझे अगर गृह प्रवेश कर लेता है, फिर आए दिन किसी न किसी परेशानी से घिरता है और परेशान होता है तो उसका दिमाग ख़राब होता है। काश पहले ऐसा कुछ कर लिया होता तो आज ये नहीं होता। तो मन को निगेटिव थिंकिंग से, नकारात्मक चीज़ों से बचाने के लिए गृह प्रवेश करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इससे पहले दोस्तों, आप सभी को हम बता देना चाहेंगे, हमारा एक एस्ट्रोलॉजी का चैनल है SP ASTROLOGY। फिर से आप नोट कर लीजिए, जैसे कि आपको दिख भी रहा होगा, SP ASTROLOGY, जहाँ पे आप जानेंगे गृह प्रवेश के लिए कौन से मुहूर्त अच्छे होते हैं, गृह प्रवेश को किस महीने में करना चाहिए, किस महीने में करने से क्या लाभ होता है, अगर कोई गड़बड़ी हो गई है, मान लीजिए आपका मकान वास्तु के हिसाब से नहीं बना है तो आपके लिए क्या उपाय होना चाहिए, आप आधुनिक युग में बेरोजगारी से त्रस्त हैं, तो उसके लिए आपके लिए क्या लाभ हो सकते हैं, आपको कौन सा उपाय करना चाहिए। आए दिन घर परिवार में पति पत्नी में अनबन होती रहती है, तो उसके लिए आपको और भी बहुत सारी परेशानियां हैं जिसे आप किसी से कह नहीं सकते। तो इन सब परेशानियों से लड़ने के लिए, कुछ सीखने के लिए आप हमारे एस्ट्रोलॉजी चैनल SP ASTROLOGY, फिर से बता दूं दोस्तों, SP ASTROLOGY पर आइए, जहां पर आपको ये सारी चीज़ें मुफ्त में मिलेंगी। तो फिर से आपको बता दें, आप हमारे यूट्यूब चैनल SP ASTROLOGY को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो आइए जानते हैं हम 2019 और 20 में नूतन गृह प्रवेश के लिए कौन-कौन से मुहूर्त हैं। जैसा कि हम आपको थोड़ा सा बता देना चाहेंगे मित्रों, कोई भी शुभ कार्य हमेशा उत्तरायण में करना चाहिए। जैसे कि आपको पता है आयन दो होते हैं, उत्तरायण और दक्षिणायन। उत्तरायण में ही केवल शुभ कार्य होते हैं, दक्षिणायन में अशुभ कार्य किए जाते हैं। हमेशा कोई भी शुभ कार्य करते समय प्रयाण की स्थिति जो होती है वो चंद्रमा का वास है कि नहीं, इसको देख के किया जाना चाहिए, करना चाहिए। चंद्रमा का वास कहाँ कहाँ पे होता है आपको बता देना चाहेंगे। मेघे च सिंहे धनु पूर्व भागे, वृखे च कन्या मकरे च यामे, युग्मे तुला कुंभस पश्चिमायाम कर्कराल मीने दिशि चोत्तरस्याम। मेघ, सिंह और धन का चंद्रमा पूर्व दिशा में रहता है। वृषभ, कन्या और मकर राशि का चंद्रमा दक्षिण दिशा में, मिथुन, तुला और कुंभ का चंद्रमा पश्चिम दिशा में, वृश्चिक, कर्क और मीन राशि का चंद्रमा उत्तर दिशा में रहता है। सन्मुखे हाथ लाभाय दक्षिणे सुख संपदे, पृष्ठतः प्राण नाशाय वामे चंद्रे धनंजयः, चतुर्थाष्ट द्वादश स्थ चंद्रो वर्ज्यः स्वराशितः, चतुर्थे कलह स्पंदो अष्टमे मृत्यु वयम क्षति। यानी सन्मुख चंद्रमा में प्रयाण करें तो धन का लाभ, दाहिने चंद्रमा में सुख संपत्ति, बाएं चंद्रमा में धन का क्षय और पृष्ठ वाले चंद्रमा में प्रयाण करें तो मृत्यु होती है। खुद की राशि से चार, आठ, बारह चंद्र वर्जित हैं। चौथे चंद्र में क्लेश, आठवें में मृत्यु और बारहवें में हानि होती है। एक चीज़ कोशिश करके हमें ये भी देख लेना चाहिए कि जब हम गृह प्रवेश करें उसके दौरान अगर अग्निवास रहता है तो बहुत अच्छी चीज़ होगी। अग्निवास के लिए आप SP ASTROLOGY पे जाके देख सकते हैं। और हम आपको बता देना चाहेंगे मित्रों, नूतन गृह निर्माण में वैशाख, श्रावण, भाद्रपद, माघ, शीश, पूस, फागुन ये महीने जो है शुभ होते हैं। बाकी हर महीनों का अलग-अलग अपना अपना परिणाम है। आपको बता दें कौन से महीने में करना चाहिए, कौन से महीने में नहीं करना चाहिए, इन सब के बारे में अच्छे से जाने के लिए आप SP ASTROLOGY पे भी देख सकते हैं। बाकी तिथि के लिए बता दें आपको, नूतन गृह प्रवेश में नवमी और चतुर्दशी के दिन गृह प्रवेश नहीं किया जाता। नवमी और चतुर्दशी के दिन और कृष्ण पक्ष के अंतिम दिन जो होता है, यानी आपको बता दें कृष्ण पक्ष का अंतिम दिवस या अंतिम तिथि जो होती है, उसमें भी कोशिश करना चाहिए कि नूतन गृह में प्रवेश ना करें। और दिन में बता दें रविवार और मंगलवार, ख़ासतौर से मंगलवार के दिन तो चाहे सर्वस्व अकाज हो जाए, मंगलवार के दिन कभी भी गृह प्रवेश में प्रवेश, गृह प्रवेश नहीं करना चाहिए। कौन से दिन? मंगलवार और रविवार के दिन। तो आइए आपको बताते हैं नूतन गृह प्रवेश। जैसा कि मित्रों वर्ष 2019 में नूतन गृह प्रवेश के लिए बहुत कम ही मुहूर्त हैं। जो बहुत अच्छी मुहूर्त हैं वे बहुत ही कम हैं। आप नोट कर लीजिए, 29 मई, 30 मई, 10 जून, 12 जून, 13 जून, 15 जून, 30 जनवरी, 31 जनवरी, 2 मार्च। 2 मार्च ये हमने अप्रैल तक का आपको बताया। केवल यही इतनी ही मुहूर्त है जो नूतन गृह प्रवेश के लिए है 2019 में। अगर आप गृहारंभ करना चाहते हैं, घर के लिए नींव भरना चाहते हैं, तो आपको बता दें 19 अप्रैल, 18 मई, 15 मई, 18 मई, 18 जुलाई, 19 जुलाई, 11 दिसंबर, 12 दिसंबर, 11 मार्च, 12 मार्च हैं। अगर इसके अलावा आपको बता दें, आपका घर अगर जीर्णादि हो, उसको आपने तुड़वा के बनवाया है, उसमें गृह प्रवेश करने के लिए 27 जुलाई, 29 जुलाई, 7 अगस्त, 21 अक्टूबर, 25 अक्टूबर, 29 नवंबर, 2 और 9 नवंबर में भी है, 2 और 9 नवंबर, उसके बाद 21 नवंबर, 22 नवंबर, 23 नवंबर, 6 दिसंबर। तो ये था जीर्णादि गृह प्रवेश। इन सब के बारे में आप अगर पीडीएफ के माध्यम से जानना चाहते हैं तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देखिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, वहाँ से आप खुद भी जाके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं।
आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। इसके अलावा भी आपको मैं बता दूं, ये सुविधा केवल आप सभी के लिए है, केवल रविवार के दिन। रविवार के दिन अगर आपके मन में किसी प्रकार की शंका है तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर eight nine five three eight zero six eight five seven पे व्हाट्सएप के माध्यम से भी अपने प्रश्न पूछ सकते हैं और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ और जुड़े रहिए हमारे SP ASTROLOGY चैनल के साथ साथ SPSHUKLA EDUCATE चैनल पर भी। माता रानी आप सबका कल्याण करें।